सबसे बड़ी बात है कि जम्मो कश्पीर में भारती जन्ता पार्टी एलेक्शन लड़ रही है जह मुरियत पे बलीब करती है अब पूरी तरह से एलेक्शन बोड में हैं तो एलेक्शन ठीक परकार से हो और भारतियंता पार्टी सबसे बड़ी पार्टी मन करके आए उसके लिए हमारी तयाद लक्षेन कमिशन ना इचानक ये अनौंस किया तो इबीजेडली पार्टी को स्टेप लेना है क्योंकि केंडियेटिकों के अब काभी उन्होंने वर्क ओड करना है जम्बू कस्मीर में दस साल बाद विधान सबाच हुनाओ होने हैं ऐसे में अब राजनिती पार्टियां हरकत में आ गई है ये डिपी हो, एनसी हो, कांग्रेस हो या बीजेपी हो जम्बू कस्मीर की।khoph Finn also गवूर को चारगकों प्रडांप को से जोगते हो लेकिन पीजेपी जम्बू कस्मीर के चुनाओ कुन लेकर कितना तयार है इसपर पीजेपी के निताओ ने अपने प्रित्विजा चाहिर की है उनी से सुनिए कि घाटी में होनी वाले चुनाओ को ली करके बीजेपी कितनी दियार है क्योंकि बीजेपी के उमीद है कि आर्टिकल 370 के बाद से उसे बड़ी कामियाबी मिलेगी अगर 2014 की बाद की जाये विधानसवा चुनाओ की तो बीजेपी को काफी अच्छी कासी सीट मिली थी दूसरी सबसे बड़ी पार्टी बन के उबरी थी और यहाँ पे बीजेपी को 25 सीटे मिली थी लेकिन अब जब 10 सल बाद चुनाओ हो रहे हैं और जब परिदिस यहाँ का बतला है परिसीमन के बाद ये पहला चुनाओ है आर्टिकल 370 के बाद ये पहला चुनाओ है तो दिखना होगा कि किस पार्टी को कितना फायदा होगा और क्या बीजेपी वाकई में जमु कश्मी कामेटी बनी है इलेक्शन की उसका में सदस्यों कि यह हमारे कारिकरता तै करते हैं ब्रॉंट से मंडल एद्यक्ष सबसे बड़ी बात है कि जम्मु कश्मीर में भारती जनता पार्टी एलेक्शन लड़री है जह मूरियत पर बलीब करती है देश के बड़ा हूएं लेकिन देश के वजीरे आजम और देश के वजीरे दाखला ने जो लोगों से कुमेट्पिंट करी थी और सुप्रीम कोट का योगी वो था अलेक्शन होने जा रहा है और होफुली लोग हमें मौका देगे लग आपको क्या लगता है कि सर्कार आने वाली है जो आने वाले हरती जनता पार्टी को लोग मौका दें के सेवा करने का लेकिन इसी में अभी बयान बाजी की होना शुरू हो गई है अभी अमर उदुला ने कहा है कि पहले ही सतर में हम 370 का बिल लेके आएंगे अगर वो जीतेंगे नेक्शन का लोगों ने तै करा है अब्रोकिशन का लो इन सभी पर सेलेक्शन का सिलस्वा भी चलेगा तो उसी संबंद में यह जो मीटिंग से रखी गई तो आज क्या रहेगा उसके बारे में केंद्री नेत्यतों यहां पर आया है जिस परकार से बहुन नविश्यों पर बात होगी और यह भी है कि एलेक्शन कमेट्री की मीटि ठीक परकार से हो और भारतियंता पार्टी सबसे बड़ी पार्टी मन करके आए उसके लिए हमारी तया है यह मिटिंगों के बाद ही तया होगा अब इस पर मैं कुछ नहीं किया सब्सक्राइब का बयान आया है कि अगर उनकी सरकार आती है तो पहला जो वह बिल आएंगे व हो जाएगा धारा 370 को उटे के बाद हुआ तो कुछ नहीं लेकिन यह कश्मीर में जो इस परकार के इनकी दुखान दारी थी 370 को लेकर के लोगों ने इसको नकार दिया है तब ही तो इनको हराया है दोनों जो पार्टिया है दोनों चीप मिनिस्टर रहे तो आगे भी यह ही ओने वाला है कि ऐसा कुछ नहीं है यह संसद में पास हो चुका है इस पर करून संसद ही मिनाता है संसद नहीं पहले लागू किया था संसद दोरह इसको हटाया गया है वहारी बारतिया जंदा पार्टी हमेशा अलक्षन के लिए त्यार हती है बड़ जब अलक्षन कमिश तो उसके लिए जो भी हमारी एलेक्शन के मेंटियों अगये उसके मेंबर है और जो कंसर न और लीडर हैं पार्टी के वो दिली से वाः है और इमीजेडली दो चार दिन में बड़ा हेक रहेगा वितास अता फैट चिए अपेशन जो है वह जिस डंग से इमीजेडी नउन अपने एरिया के हमेशन में इम्पक्त तो है अपने एरिये में तो मुझे लगता है उसे अच्छा रहेगा उसे फाइदा रहेगा उसे फाइदा रहेगा इमारी पार्टि नहीं तो आपलेके मी जुन्त का जोड़ी आया जोसे फायदा होगा है हाँ शूर